हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका amara gk channel में। आज हम इस वीडियो में यूरोपियन का आगमन से related सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों को desscus करेंगे जो लास्ट ईयर के एग्जामों में पूछे गए हैं और आने वाले एग्जामों के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके लिए बहुत ही नॉलेजेबल होने वाला है, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यूरोपियन किस तरीके से भारत में आए थे उन, उनके बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। फ्रेंड्स, भारत में समुद्र के रास्ते की खोज जो हुई थी वो पंद्रहवीं सदी के अंत में हुई थी, जिसके बाद यूरोपियन का भारत में आना शुरू हो गया था। फ्रेंड्स, सबसे पहले यूरोपियन जो थे जो भारत में आए थे वो थे पुर्तगाली लोग। उसके बाद फ्रेंड्स डच लोग आए और उसके बाद अंग्रेज और फिर अंत में जो आए थे वो आए थे फ्रांसीसी। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स ये सभी लोग भारत में व्यापार करने के मकसद से आए थे। और फ्रेंड्स इन लोगों ने यहाँ आकर कई तरह की फैक्ट्रियाँ लगाई थी, जैसे कि फ्रेंड्स प्रिंटिंग प्रेस, तंबाकू की खेती, जहाज निर्माण करना या वस्त्रों का आयात या निर्यात करना। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स जब डच लोग भारत में आए थे तो इन्होंने पुर्तगालियों के साथ कई सारे युद्ध लड़े थे। और फ्रेंड्स इसके अलावा श्रीलंका में भी डचों ने पुर्तगालियों को खदेड़ दिया था, लेकिन अंत में अंग्रेजों ने इन्हें हरा दिया था। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स चलिए देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष चौदह सौ अट्ठानवे ईस्वी में वास्को डी गामा भारत में कहाँ उतरा था? फ्रेंड्स बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जामों में रिपीट हुआ है, तो आप इसे ध्यान रखना। ये उतरे थे कालीकट बंदरगाह पर। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स ये सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानवे में भारत आए थे। वास्को डी गामा ने कालीकट के राजा से व्यापार करने के लिए परमिशन ली थी। और फ्रेंड्स उस समय कालीकट के जो, अ, राजा थे वो थे जमोरिन। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स सन पंद्रह सौ में पुर्तगालियों ने कोचीन के पास अपनी पहली व्यापारिक कोठी लगाई थी। और इसके बाद फ्रेंड्स कालीकट और कन्नौर में भी पुर्तगालियों ने अपनी कोठियाँ लगाई थी। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स पुर्तगालियों ने गोवा पर अपना अधिकार कर लिया था तथा उसे अपना प्रशासनिक केंद्र बना लिया था। फ्रेंड्स ये जो पूरी घटना थी ये जमोरिन को पसंद नहीं आई थी और फ्रेंड्स ये पुर्तगालियों के खिलाफ हो गए थे। फ्रेंड्स एक इम्पॉर्टेंट बात और, पुर्तगालियों के भारतीय क्षेत्र का जो पहला वायसराय था वो था डी अल्मोड़ा। तो फ्रेंड्स आप इनका नाम भी ध्यान रखिए, ये भी इम्पोर्टेंट है। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का पहला गवर्नर जनरल कौन था? तो फ्रेंड्स ईस्ट इंडिया कंपनी के पहले गवर्नर जनरल थे वॉरेन हेस्टिंग। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स सोलह सौ ईस्वी में कुछ अंग्रेज व्यापारियों ने इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ से भारत में व्यापार करने के लिए अनुमति ली थी, जिसके बाद ईस्ट इंडिया कंपनी का निर्माण किया गया। फ्रेंड्स इसका निर्माण मर्चेंट एडवेंचर्स के नाम से जाने जाने वाले लंदन के कुछ व्यापारियों ने किया था। ओके फ्रेंड्स, इसके बाद से ही भारत में व्यापार जो है वो बहुत तेज़ी से बढ़ा था। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, वह पुर्तगाली कौन था जिसने गोवा पर अपना अधिकार किया था? तो फ्रेंड्स, गोवा पर अधिकार करने वाले थे अल्फांसो डी अल्बुकर्क। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Friends, viceroy de Almeida के बाद अल्फांसो डी अल्बुकर्क पुर्तगाल के वायसराय नियुक्त हुए थे। फ्रेंड्स, इन्होंने 1510 में कालीकट के शासक जमोरिन का महल लूट लिया था और फ्रेंड्स इन्होंने अपना अधिकार गोवा पर कर लिया था। फ्रेंड्स, इसके बाद से ही पुर्तगाली व्यापार से ज़्यादा अपना साम्राज्य बढ़ाने की ओर ध्यान देने लगे थे। और फ्रेंड्स, अल्बुकर्क के मरने के बाद पुर्तगालियों ने और क्षेत्रों पर भी अपना अधिकार कर लिया था। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह अंग्रेज कौन था जिसने सम्राट जहांगीर के दरबार में आकर भेंट किया था? तो फ्रेंड्स, ये थे सर थॉमस रो। फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है और कई बार एग्जामों में पूछा गया है, तो आप इनका नाम ध्यान रखना। इनका नाम था sir Thomas Roe. Okay friends, friends ये जो थे ये ब्रिटेन के सम्राट के दूत थे जो जहांगीर के दरबार में व्यापार के लिए अनुमति लेने आए थे। और फ्रेंड्स ये कब आए थे? ये 1616 ईस्वी में आए थे। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, अल्बुकर्क ने गोवा को 1510 ईस्वी में किससे छीना था? तो फ्रेंड्स अभी मैंने आपको बताया थी कि गोवा पर अधिकार जमाया था अल्फांसो डी अल्बुकर्क ने। फ्रेंड्स ये छीना किससे था ये पूछा है इस क्वेश्चन में। तो ये छीना था बीजापुर के सुल्तान से। और फ्रेंड्स उस समय बीजापुर के सुल्तान थे आदिल शाह यूसुफ। इसके बाद फ्रेंड्स गोवा आगे चलकर भारत में पुर्तगाली व्यापारी का केंद्र बन गया था। और फ्रेंड्स अल्बुकर्क ने इसके अलावा दक्षिण पूर्व एशियाई की व्यापारिक राजधानी मलक्का पर भी अपना अधिकार कर लिया था। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिशों ने भारत में सूरत में अपनी पहली फैक्ट्री स्थापित करने की अनुमति निम्न में से किससे प्राप्त की थी? तो फ्रेंड्स ये की थी जहांगीर से। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अंग्रेजों ने 1608 में अपनी पहली व्यापारिक कोठी खोली थी। अच्छा फ्रेंड्स, पुर्तगालियों ने कब खोली थी और फ्रांसीसियों ने कब खोली थी? तो फ्रेंड्स पुर्तगालियों ने खोली थी अपनी पहली कोठी कोचिन में और फ्रांसीसियों ने खोली थी अपनी पहली कोठी सूरत में। फ्रेंड्स आप तीनों को ध्यान रखना, अक्सर एग्जामों में पूछ लेते हैं कि पुर्तगालियों ने कहाँ खोली थी, फ्रांसीसियों में कहाँ खोली थी, इन्हीं में से घुमा के क्वेश्चन पूछ लेते हैं अक्सर एग्जामों में। ओके फ्रेंड्स, तो आप इन तीनों का ही नाम ध्यान रखना। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश के साथ बेसिन की संधि निम्नलिखित पेशवाओं में से किसने की थी? तो फ्रेंड्स ये की थी बाजीराव टू ने। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। फ्रेंड्स ये संधि बाजीराव टू ने अंग्रेजों के साथ की थी। फ्रेंड्स इस संधि के अनुसार दोनों पक्षों ने संकट के समय एक दूसरों का साथ देने का वचन दिया था। और फ्रेंड्स इस संधि में बाजीराव द्वितीय को अंग्रेजों ने 600 सैनिक और तोपखाने दिए थे। और फ्रेंड्स ये वचन दिया था कि अंग्रेजों की स्वीकृति के बिना वह किसी यूरोपियन को अपने यहाँ नौकरी नहीं देंगे। और फ्रेंड्स किसी दूसरे राज्य के साथ भी युद्ध की संधि नहीं करेंगे। इस संधि से अंग्रेजों को बहुत फायदा हुआ था। इसे अंग्रेज पश्चिमी भारत में बिल्कुल अपने पैर जमा लिए थे। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, उस क्षेत्र की पहचान करें जहां से यूरोप वासियों को सर्वोत्तम शोरा और अफीम प्राप्त होता है। तो फ्रेंड्स वो क्षेत्र था बिहार। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो फ्रेंड्स शोरा का उत्पादन बंगाल में बहुत अधिक मात्रा में होता है। यहाँ पर व्यापार करने वाले यूरोपियों में मुख्य रूप से पुर्तगाली, डच, अंग्रेज और फ्रांसीसी थे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भारत में तंबाकू के प्रचलन का श्रेय किसे जाता है? तो फ्रेंड्स ये जाता है पुर्तगालियों को। फ्रेंड्स भारत में तंबाकू का प्रचलन पुर्तगाली द्वारा 1608 में शुरू हुआ था। और फ्रेंड्स इस समय सबसे ज़्यादा तंबाकू का उत्पादन जो होता है वो हमारे आंध्र प्रदेश में होता है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, भारत में फ्रांसीसियों ने अपना सबसे पहला कारखाना निम्न स्थानों में से कहाँ लगाया था? तो फ्रेंड्स ये लगाया था सूरत में, मैंने आपको बताया था एक क्वेश्चन में। और ये कब लगाया था फ्रेंड्स? ये लगाया था 1668 में। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स इसके अलावा सोलह में मसूलीपट्टनम में एक और फ्रेंच कारखाना खोला गया था। फ्रेंड्स कभी-कभी एग्जामों में सूरत की जगह मसूलीपट्टनम दे देते हैं कि फ्रांसीसियों ने अपना पहला कारखाना कहाँ पर खोला था। तो फ्रेंड्स दोनों ऑप्शनों में से पहला कारखाना जो होगा वो सूरत में खोला था और उसके बाद मसूलीपट्टनम में खोला था। तो फ्रेंड्स अगर ऑप्शन में सूरत नहीं दिया और मसूलीपट्टनम दिया है तो आप मसूलीपट्टनम लगा के आएंगे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन किसने किया था? फ्रेंड्स मैंने आपको क्वेश्चन नंबर दो में बताया था कि इसका गठन किसने किया था। फ्रेंड्स इसका गठन किया था मर्चेंट एडवेंचर्स के नाम से जाने जाने वाले लंदन के कुछ व्यापारियों ने। फ्रेंड्स ये मर्चेंट एडवेंचर्स जो थे ये साहसिक व्यापारिक थे। Okay friends, friends British East India Company की जो शुरुआत हुई थी वो भारत में व्यापार करने के लिए हुई थी, लेकिन अंग्रेज लोगों ने क्या काम करा कि उन्होंने व्यापार के अलावा अपने जो सैनिक थे और प्रशासनिक व्यवस्था थी वो हर एक क्षेत्र में फैला दी थी और धीरे-धीरे भारत पर अपना कब्जा कर लिया था। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन है, डचों को भारतीय व्यापार से अलग करने में कौन सफल रहे थे? तो फ्रेंड्स ये रहे थे अंग्रेज लोग। ओके फ्रेंड्स, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। फ्रेंड्स डचों ने 1602 में डच ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना करी थी, जो भारत में व्यापार करने के लिए बनाई गई थी। फ्रेंड्स डचों ने मसालों के स्थान पर भारतीय कपड़ों के निर्यातों को अधिक महत्व दिया था। इन्होंने मसूलीपट्टनम में अपनी पहली व्यापारिक कोठी लगाई थी। ओके फ्रेंड्स, डचों ने कहाँ लगाई थी? मसूलीपट्टनम में। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैप्टन विलियम हॉकिंस किस जहाज में भारत पहुंचे थे? तो फ्रेंड्स उस जहाज का नाम था हेक्टर। ओके फ्रेंड्स, 1608 में विलियम हॉकिंस जो थे वो इंग्लैंड से इस जहाज पर चढ़े थे। फ्रेंड्स ये जहाज सबसे पहले सूरत बंदरगाह पहुंचा था। उस समय सूरत भारत का एक प्रमुख व्यापारिक केंद्र हुआ करता था। फ्रेंड्स विलियम हॉकिंस जो थे वो व्यापार करने के लिए ही भारत आए थे। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भी भारत का कौन सा भाग पुर्तगाल के अधीन बना रहा था? तो फ्रेंड्स ये था गोवा। फ्रेंड्स 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत के आज़ाद होने के बाद भी गोवा पुर्तगालियों के कब्जे में रहा था। और फ्रेंड्स गोवा को आज़ादी मिली थी 1961 में। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स इसके बाद गोवा को दमन और दीव के साथ मिलाकर एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया था। फाइनली उन्नीस सौ सत्तासी को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था और फ्रेंड्स दमन और द्वीप को अलग से केंद्र शासित प्रदेश बना दिया था। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, फ्रांसीसियों के पतन का क्या कारण था? चार ऑप्शन दिए हैं। ए, अंग्रेजों की नौसैनिक श्रेष्ठता एवं भारत व भारत के बाहर अंग्रेजों से व्यापारिक प्रतिद्वंदिता, और सेकंड ऑप्शन है फ्रांसीसी सरकार के समर्थन का अभाव, थर्ड ऑप्शन है फ्रांसीसी कंपनी का दुर्बल संगठन। तो फ्रेंड्स ये तीनों ही इसका कारण था, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी। ओके फ्रेंड्स, फ्रेंड्स सबसे लास्ट जो आए थे मैंने आपको बताया था कि फ्रांसीसी लोग आए थे। फ्रेंड्स शुरुआत में क्या हुआ था, फ्रांसीसियों को डचों से उलझना पड़ा था, लेकिन बाद में इन्हें अपना व्यापार भारत में जमाने के लिए अच्छी खासी मतलब एक पकड़ सी मिल गई थी। ओके फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ये थे हमारे यूरोपियन आगमन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमने इस वीडियो में डिस्कस करे। I hope आपको समझ में आए होंगे। अगर आपको इन क्वेश्चनों में से किसी में भी किसी भी प्रकार का डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें और हमारे चैनल amara gk को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, जिससे कि नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Thank you.